सौ परसेंट हार गया था अफगानिस्तान, फिर ऐसे जीता मैच। जी हाँ दोस्तों, अफगानिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया के सात विकेट इक्यानवे रन के स्कोर पर गिरा दिए थे और अफगानिस्तान की जीत पूरी तरह पक्की हो चुकी थी। लेकिन इसके बाद मैदान पर खड़े हो गए मैक्सवेल और मैक्सवेल ने पूरी तरह धोके रख दिया अफगानिस्तान की पूरी टीम को। एक अकेले खिलाड़ी ने पूरा पलट दिया मैच और इसके बाद इस मैच में इतना बड़ा बवाल मचा कि अफगानिस्तान की हवा टाइट हो गई। जहां एक समय ये मुकाबला आराम से अफगानिस्तान जीत रही थी, लेकिन इसके बाद मैच में हो गया बड़ा बवाल। जी हां दोस्तों, अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप का बड़ा मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो। जहां दोस्तों इस मैच में पहले शुरुआत अफगानिस्तान ने टॉस जीतकर करी और उन्होंने इस मैच में टॉस जीतते ही बल्लेबाजी चुनी, जहां उनका ये फैसला आज बेहद ही अच्छा साबित हुआ क्योंकि अफगानिस्तान की बल्लेबाजी शुरुआत से काफी शानदार रही थी। जहां एक तरफ अफगानिस्तान के एक के बाद एक विकेट गिर जरूर रहे थे, लेकिन इब्राहिम जडान इस मैच में अफगानिस्तान की पारी को आखिरी से लेकर शुरू तक पूरी तरह संभाल कर खड़े थे और इस वजह से अफगानिस्तान की टीम ने इस मैदान पर एक बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। हालांकि अफगानिस्तान को इस मैच में पहला झटका अड़तीस रन के स्कोर पर ही लग गया था और गुरबाज इक्कीस रन बनाकर आउट हुए थे और वो हेजलवुड की गेंद का शिकार बने थे। जहां इस मैच में रहमत काफी धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे और उनको मैक्सवेल ने आउट कर दिया था और दोस्तों रहमत तीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद कप्तान शहीदी भी छब्बीस रन बनाकर क्लीन बोल्ड हो गए थे मिचेल स्टार्क की गेंद पर, तो हजमतुल्लाह उमरज़ाई ने बाईस रन बनाए थे और उन्हें जैम्पा ने आउट कर दिया था। तो इसके बाद मोहम्मद नबी को जोश हेजलवुड ने आउट कर दिया था और वो बारह रन बना पाए थे और दो सौ तैंतीस रन के स्कोर पर अफगानिस्तान के पांच बड़े विकेट गिर चुके थे। लेकिन इसके बाद आखिरी दस ओवर में राशिद खान और इब्राहिम जडान ने पूरी तरह ऑस्ट्रेलिया की टीम को इस मुकाबले में धोखे रख दिया, जहां उन दोनों की शानदार बैटिंग के आगे ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों ने पूरी तरह घुटने टेक दिए थे, क्योंकि आखिरी दस ओवर में अफगानिस्तान की शानदार बैटिंग की वजह से अफगानिस्तान का आखिरी दस ओवर में सौ रन के करीब बन गए थे और इस वजह से अफगानिस्तान की टीम ने इस मुकाबले में दो सौ इक्यानवे रनों का बड़ा स्कोर खड़ा करा पांच विकेट के नुकसान पर। जहां इस मैच में इब्राहिम जडान ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए एक सौ तिरालीस गेंदों में तीन छक्के आठ चौकों की मदद से एक सौ उनतीस रनों की शानदार पारी खेली थी और दोस्तों वो not out रहे थे। जहां इस मैच में राशिद खान ने केवल अट्ठारह गेंदों में तीन छक्के दो चौकों की मदद से पैंतीस रनों की तूफानी पारी खेली थी और उनकी वजह से ही अफगानिस्तान की टीम ने आखिरी दस ओवर में सौ रन के करीब बना दिए थे।
जहां इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से गेंदबाजी में हेजलवुड ने कमाल का प्रदर्शन करा। उन्होंने 9 ओवर में उनतालीस रन देकर दो विकेट अपने नाम किए थे, तो मैक्सवेल, स्टार्क और जैम्पा को एक एक विकेट हाथ लगी। और जब इसके जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत इस मुकाबले में बेहद ही खराब रही, क्योंकि दोस्तों अफगानिस्तान के गेंदबाजों ने पूरी तरह इस मुकाबले में अपना दमखम झोंक दिया था और चार रन के स्कोर पर ही नवीन उल हक ने ट्रेविस हेड को आउट कर दिया और दोस्तों हेड अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। जहां इसके बाद उनको दूसरा झटका भी काफी जल्दी लगा और ये झटका तिरालीस रन के स्कोर पर नवीन उल हक ने ही देकर मिचेल मार्श को आउट कर दिया और मार्श चौबीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां मैच के दौरान मिचेल मार्श और अफगानिस्तान के गेंदबाजों में बड़ी बहस देखने को मिली थी और इसी बीच डेविड वार्नर और राशिद खान भी आपस में भिड़ पड़े थे। हालांकि इसके बाद हमें अफगानिस्तान के गेंदबाजों का कहर देखने को मिला, क्योंकि इसके बाद उनचास रन के स्कोर पर अफगानिस्तान के गेंदबाजों ने ऑस्ट्रेलिया को एक के बाद एक दो बड़े झटके देकर डेविड वार्नर और जॉस इंग्लिस को आउट कर दिया था। जहां ये दो झटके हजमतुल्लाह ने देकर पहले वार्नर को क्लीन बोल्ड मारा और वार्नर 18 रन बनाकर आउट हुए थे, तो इंग्लिस अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। जहां इसके बाद मार्नस लबुशेन इस मैच में काफी संभल कर बैटिंग कर रहे थे, तो उनका साथ मैक्सवेल दे रहे थे। लेकिन दोस्तों जब उनहत्तर रन के स्कोर पर एक रन चुराने के चक्कर में मार्नस लबुशेन रन आउट हो बैठे और वो चौदह रन बनाकर आउट हुए थे और ऑस्ट्रेलिया की आधी टीम ही उनहत्तर रन के स्कोर पर पवेलियन लौट चुकी थी। और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया की हालत और खराब होती जा रही थी, क्योंकि इसके बाद मार्कस स्टोइनिस को भी राशिद खान ने आउट कर दिया था और स्टोइनिस केवल छह ही रन बनाकर आउट हो गए थे। तो इसके बाद राशिद खान ने स्टार्क को भी आउट कर दिया था और स्टार्क तीन रन बनाकर आउट हुए थे। हालांकि स्टार्क आउट नहीं थे, लेकिन उन्होंने रिव्यू नहीं लिया और इस वजह से वो आउट हो गए थे। लेकिन इसके बाद दोस्तों जब ऑस्ट्रेलिया की टीम अपनी पूरी उम्मीद हार चुकी थी और उन्होंने अपनी हार पूरी तरह मान ली थी, लेकिन तभी इसके बाद बैटिंग करने मैक्सवेल उतरे और दोस्तों मैक्सवेल ने इस मुकाबले में इतनी जबरदस्त बैटिंग करी कि अफगानिस्तान के हाथ से ये मुकाबला पूरी तरह फिसलता चला गया। जहां इस मैच में मैक्सवेल ने एक के बाद एक चौके जड़े, एक के बाद एक छक्के मारे, एक के बाद एक रन भागकर इस मैच में अफगानिस्तान का पूरा पसीना छुटा दिया था। जहां अफगानिस्तान की टीम शुरुआत में सात विकेट गिराकर काफी खुश थी और इसके बाद जब मैक्सवेल ने उनके बॉलरों की पिटाई करी थी, फिर तो बाप रे बाप अफगानिस्तान ने पूरी तरह अपने घुटने टेक दिए, क्योंकि इसके बाद अकेले खड़े मैक्सवेल ने शतक जड़ दिया और शतक जड़ने के बाद तो इस मैच में पूरी तरह ऑस्ट्रेलिया इस मैच में हावी होता जा रहा था और अफगानिस्तान के हाथ से ये मुकाबला फिसलता जा रहा था। जहां मैक्सवेल का कैच शुरुआत में ही छूट गया था मुजीबुर रहमान से और अगर वो कैच मुजीबुर रहमान पकड़ लेते तो फिर बात कुछ और होती और मैक्सवेल शतक ना जड़ पाते। लेकिन मैक्सवेल ने इस मौके का पूरा फायदा उठाकर अफगानिस्तान की पूरी तरह इस मैच से छुट्टी कर दी थी, क्योंकि दोस्तों इसके बाद मैक्सवेल ने इस मैच में एक के बाद एक ताबड़तोड़ बैटिंग करी, जहां दोस्तों मैक्सवेल के बीच मैदान पर पैर में काफी दर्द हो रहा था और पूरी तरह उनका शरीर अकड़ चुका था। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद मैक्सवेल ने इस मैच में पूरी बैटिंग करी, जहां दोस्तों एक समय तो ऐसा आ गया था कि मैक्सवेल खड़े तक नहीं हो पा रहे थे और उन्हें अंपायर बोल रहे थे आप मैदान से बाहर चले जाओ कुछ देर के लिए, आपकी जगह कोई और बल्लेबाज आके बैटिंग कर लेगा। लेकिन मैक्सवेल ने इन सबको नकारते हुए अपनी देश के लिए खड़े होकर बल्लेबाजी करी, जहां इसके बाद मैक्सवेल ने इस मैच में पूरी तरह ऑस्ट्रेलिया के हाथ में ये मैच लाके रख दिया था, क्योंकि इसके बाद सैंतालीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर मैक्सवेल ने एक शानदार छक्का लगाकर अपने 200 रन पूरे करे और इसके बाद उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को तीन विकेटों से जीत दिलवा दी थी। जहां दोस्तों इस मैच में मैक्सवेल ने 128 गेंदों का सामना करने के बाद 21 चौके 10 छक्कों की मदद से 201 रनों की शानदार पारी खेलकर नॉट आउट रहे थे। तो इस मैच में पैट कमिंग्स ने भी अड़सठ गेंदों में 12 रन बनाए थे और दोस्तों मैक्सवेल के साथ पूरी तरह खड़े रहे थे। और दोस्तों मैक्सवेल ने ये दुनिया की अब तक की क्रिकेट की सबसे बड़ी पारी खेल डाली है। ऐसे में दोस्तों आपको मैक्सवेल की ये पारी किस कदर अच्छी लगी, आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में जरूर बताएं। और दोस्तों मैक्सवेल ने ये मैच ऑस्ट्रेलिया को जितवाकर सेमीफाइनल में भी क्वालिफाई करवा दिया है और दोस्तों मैक्सवेल ने पूरी तरह सबका दिल जीत लिया है।